आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आप देख रहे हैं MNS NEWS LIVE. आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबरें। मशहूर सिंगर का हुआ निधन तो अदनान समी हुए इमोशनल, कहा वे कई मायनों में मेरे लिए एक बड़ी प्रेरणा थे। दिग्गज America singer Jerry Lee Lewis का छिहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया। उन्नीस सौ पचास के दशक से वे म्यूजिक जगत में सक्रिय थे। अपने पर्सनल लाइफ को लेकर जेरी ली लेविस हमेशा सुर्खियों में रहते थे। उनके निधन से म्यूजिक जगत में शोक की लहर है। दुनिया भर के फैंस अपने चहेते सिंगर को श्रद्धांजलि दे रहे हैं। जेरी ने कई दशकों तक संगीत जगत में अपनी धाक जमा कर रखी। उनके फैंस न सिर्फ अमेरिका और ब्रिटेन में है बल्कि चीन, जापान, कोरिया और भारत जैसे देशों में भी है। उनके निधन की खबर सुनते ही हिंदी फिल्मों के मशहूर सिंगर अदनान समी भावुक हो गए। अदनान समी ने दिग्गज सिंगर को याद करते हुए लिखा, ये जानकर बेहद दुख हुआ कि रॉक एंड रोल के मूल गॉडफादर जेरी ली लुईस का निधन हो गया है। ये निस्संदेह एक पथ प्रदर्शक था जिसने अपना उपमान the killer ये कहीं अधिक अर्जित किया। वो कई मायनों में मेरे लिए एक बड़ी प्रेरणा थे। वे चिरान चिर शांति को प्राप्त हो। डायरेक्टर विवेक अग्निहोत्री ने बॉलीवुड के खिलाफ उगली आग, कहा अंधे बहरे हो क्या? डायरेक्टर विवेक अग्निहोत्री अपने फिल्मों के साथ साथ अपनी बेबाकी के लिए भी जाने जाते हैं। The Kashmir file से डायरेक्टर खुलकर अपनी बात रखते हैं। विवेक अग्निहोत्री आए दिन अपने बयानों को लेकर विवादों में घिरे हुए भी नजर आते हैं। इसी बीच एक बार फिर से विवेक ने बॉलीवुड पर तंज कसा है। साथ ही उन्होंने बॉलीवुड को अंधा बहरा तक कह दिया है। दरअसल विवेक अग्निहोत्री ने नया ट्वीट किया है, जी हाँ, जो सोशल मीडिया पर लगातार वायरल हो रहा है। अपने ट्वीट के जरिए डायरेक्टर ने पूरे बॉलीवुड पर निशाना साधा है। हालांकि बिना लॉजिक के विवेक कोई बात नहीं करते हैं। ऐसे में अपने ट्वीट में भी डायरेक्टर ने लॉजिक और मैथ्स समझाते हुए लिखा है कि चार छोटी फिल्में जिनमें कोई स्टार नहीं, कोई मार्केटिंग या डिस्ट्रीब्यूशन सपोर्ट नहीं है। The Kashmir Files, Karthikeya two, Kantara और रॉकेटरी के बॉक्स ऑफिस में लगभग आठ सौ करोड़ कमाई की है। चारों फिल्मों के निर्माण की कुल लागत पचहत्तर करोड़ से कम है। क्या बॉलीवुड अंधा, बहरा और गूंगा है कि वे सिंपल मैथ नहीं समझता और सीखता है?
फिल्म ए दिल है मुश्किल के छह साल हुए पूरे, करण जौहर ने कही ये बात। फिल्म ए दिल है मुश्किल के छह साल हुए पूरे। फिल्म को पर्दे पर काफी पसंद किया गया था। फिल्म में छह साल पूरे होने पर करण जौहर काफी भावुक नजर आए हैं, जिसके चलते उन्होंने एक भावुक कर देने वाले पोस्ट शेयर किए हैं। उनके पोस्ट से ये तो साफ पता चल रहा है कि उनके लिए ये फिल्म कितनी खास थी। उन्होंने एक वीडियो क्लिप साझा करते हुए लिखा, ये फिल्म मेरे लिए अपने दिल का एक टुकड़ा है जो प्यार, दोस्ती, निश्चित रूप से भावनाओं की पूरी सरगम की खोज करता है। एक तरफा प्यार, कलाकार और टीम, संगीत, सब कुछ दर्शकों के साथ गूंजता था, सीधे सभी के दिलों में उतर गया। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से M N S news T V apps download करें। इंस्टालिंक, ट्विटर, हाइकुक, फेसबुक और कई सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं W W dot M N S news dot com पर। फिलहाल वक्त तो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम खबरें। बने रहिए MNS NEWS पर। नमस्कार।
ये है MNS NEWS network और आप देख रहे हैं MNS NEWS.